है गाइस वेलकम बैक टू इंग्लिश की पार्चाला एक बार फिर से आप सबका स्वागत हैं कुछ लोगों की लगातार फीडबेग हमें मिलते जा रहे हैं टीवी पर और यूटूब पर फेस्बुक पर यदि आप में से कोई फेस्बुक पर अब तक नहीं जुड़ा है तो पेज को लाइक करें टाइटैनियम एजुकेशन आफ इंग्लिश लैंग्विज प्राइवेट लिमिटेड के नाम से फेस्बुक पेज बना हुआ है उससे आप क्लिक करके और आज ही उससे जुड़ें इंस्टाग्राम पर टाइटैनियम इंग्लिश क्लासेस के नाम से एक इंग्णाल रखा है इसलिए आप लास तक देखे शलाइट शेयर करेंगे लास में आप आन स्टाट करेंग्र चुभारएम करते हैं वो लर्ह सबर्लों लो LO Lem स्टार ह कर रहें और आप लोग यहां जैसे हम क्लास में प्रैक्टिस करवारें आप गर्स जैसे भीनी स्बी पाई हो तो previous video को आप देखे, आपको easily ideas मिल जाएंगे कि passive कैसे learn करना है, क्योंकि हम active से passive नहीं पढ़ रहे हैं, हम direct passive ways पढ़ रहे हैं, right, school में आपने active passive पढ़ाता, active को passive में कैसे बदलना है, right, हम direct passive ways पढ़ रहे हैं, क्योंकि exam में कोई question नहीं पूछेगा, exam में तो question पूछ और कल बताया था previous class में कि passive किससे बनता है, be action third form, किसे, be action third form, तीन point बताया थे हिंदी में, कि हिंदी में कब active passive आते हैं, आपने कभी दिमाग नहीं लगाया, है न, मैंने बताया था किसी भी sentence में, हिंदी के यदि किसी sentence में, काम करने वाले का नाम ले रखा हैं, कैसे, जैसे काम में कर रहा हूं, मैं class पढ़ा रहा हूं, आप पढ़ाई कर रहे हो, तो यहां काम करने वाला कौन है, I and you, तो किसी भी sentence में, यदि do or present है, काम करने वाला मौजूद है, तो उसे हम active voice केते हैं, हिंदी में, और इसका उलट, यदि किसी sentence में काम करने वाला मौजूद नही के लिए use करेंगे, B action third form, यह action third form वासर में condition का role play करती, जो tense pariवरतन होता है, वो B से होता है, और B का knowledge हम पहले ले चुके हैं, B की first form, इधर लिखा हूं, B की first form, B की second form, and B की third form, B, तो पूरा tense pariवरतन इस B से ही होगा, तो brief revision ले रहा हूं, कल वाला topic को एक-एक sentence से वापस पहले हिंदी में, यदि मैं कहता हूँ कि मैं नई book publish कर रहा हूँ, यह sentence active है या passive, active है न, मैंने नाम लिया कि मैं publish कर रहा हूँ, right, active है, किसी भी sentence में काम करने वाले के नाम ले रहा है, doer है, मतलब active है, लेकिन यदि मुझे ऐसे कहना कि नई किताब publish हो रही है, market में, यह active ह काम करने माला मौझूद नहीं वो पैसिव है क्लियर है सबको और हिंदी में समंध में आ गया कि यह पैसिव है तो उसको डारेक्ट इंग्लिश पर बनाने के लिए किसका प्रियोग करेंगे बीक्षा कोई आपको जो स्कूल के नियम याद रखने की ज़रूतनी एक रूल से अ थर्फों उठा के यहां रख दो पैसी बना रहे हम लोग और पब्लिश की थर्फों पब्लिश्ड ओके यहां तक लियर है लेकिन काम कंटिनियूस में बता रहे हैं नहीं कि आप पब्लिश हो रही है तो आई एंजी लगाना पड़ेगा अब स्कुल में रखते थे कंटिनि किसे ट्रांसलेट नहीं किया इसलिए ब्यूंद्ध ही कुछ ने दिगेगा आपको को दूसरा सर में कल शाम को यह आया था कुछ टूस जीर्टी डिसकस कर रहे थे एक्टीव इसके पैसीगा। यहां जीदी डिसकस हो रही थी एक्या पैसीज़ हे बात कर दो यह मतलब पास पास पजब सेगे फोँप राप सभी जानते है इजमर की सेखिए और सेगे फॉम क्या हो थी कल जीडे इसक्स हो रही थी जीडि एज़िड वस पैसीव यह तो बीएक्षन थार्फ वार वी और ड भाल ख़ीलियों चलने तो ती क्लेका बन जाई कि अब दिक्तिक साल हमें य्चिकें अब भाद बता रहेंगे को भी काम लगा तार रहें वो कभी उखतम होगा मैं डेफ्लन काम पर ईद्रस भीट ख payments मैं process in my Stephanie मैं न्या वीडियो affected कोई भी म stuck बताया था इसको बताना के लिए हैस और हैव के साथ कौन से फॉर्म राइट ये एक फिक्स कंपसरी कंडिशन है कि हैस है कि बाद थर्ड फॉर्म होगा तभी पता चलेगा कि ये काम समाप्त हो गया है खतम हो गया है जैसे मैंने निश्य कर लिया है तो आइफ डिसाइड ये इस फिर्फ फॉर्म चाहिए लेकिन यह पैसिव चल रहा है पैसिव को भी फॉर्म से बता रहे हैं बी की फिर्स फॉर्म क्या होती जैकिन्द फॉर्म थर्ड फॉर्म अभी काम में आएगा देखता हूं आपने से लो अप्लोड कर दिया है लेकिन चॉइस आपको क्या बोलना है जरूरी आप अप्टिम भी बात करो आपके चॉइस आप एक्टिम बोलो यह दि को ऐसे बोल तक नए वीडियो अप्लोड हो गया है यूटूब पे तो पैसिव क्यों काम करने वाले का नाम नहीं लिए है तो रहत क्या करलें लाएं और उसी समय जेकर किया बना बना रखा होगा है याण बी टर्फ्रम क्याена नहीं पड़ेगी, बोलो new video has been uploaded, अब जब हम books में पड़ते थे तो हमें रटना पड़ता था, continuous tense में बीं आता है, perfect tense में बीं आता है, अब क्यों आता है यह रीजन उसे में अधिकतर लोगों नहीं पता होता है, यहां बीं का बीं हमने खुद ने बनाया है, यहां continuous tense था इसले बीं की थर्फ हम बीं लगाई, clear है, यह first part हम पहली वाली glass में पड़ चुके है, मैंने ऐसी brief revision करवाया है, एक एक sentence देखे, अब मैं आगे चल रहा हूँ, हमने बहुत समय पहले एक topic पड़ा था, habits, मैं सुबह जल्दी उठता हूँ, I am get up early या सिफ I get up early, I get up early, I get up early, I get up early, habits को बताने के लिए आई और आई के जस्स बाद action, याद है ना पड़ चुके है पहले, बगाई आप प्रेजिंटेशन भी दे चुके इसके पर, है ना, अब मैं आपसे कुछ sentences पूछ रहा हूँ हिंदी मैं आपको identify करना वो active है या passive है, ना मैं ठॉच रहा हूँ है, मैं ठाय लगाता हूँ, I come here, बएलो, I come here, और ये इसlier इमाजिन केजिए कि इस Peninsula को मैं पहुचा लगाता हूँ होना, मैं पहुचा लगाता हूँ तो I mop this floor, बहलो, I mop this floor, अब नाम ले रखा the I mop this floor, रिंड है या passive है, यदि कोई गंदे पाम लेके और रूम में प्रवेश कर रहा है तो मैं भड़क के दो वाकिव में उसको बोलता हूँ ए, फर्स गंदा मत कर, मैं इस फर्स पर रोज पोचे लगाता हूँ active या passive? मैं लगाता हूँ नाम ले रहा तो active है दूसरे situation यार फर्स गंदा मत कर, यार इस फर्स पर रोज पोचे लगाए जाते passive नाम नहीं लिए सिर्फ काम का होना बता रहे है लेकिन आपको passive समझाए उससे पहले थोड़ा सा ध्यान रखेगा कि जब हम active बोल रहे मैं इस फर्स पर पोचा लगाता हूँ यार इस फर्स पर रोज पोचा लगाए जाता है इस फर्स पर रोज पोचा लगाया जाता है यह क्या है passive और passive किसे बनता है भी action third form अब routine activities की बात कर रहे हैं इस फर्स पर रोज पोचा लगाया जाता है इस फर्स को आप बोलो कि this floor क्या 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 काता सज्जे की तुरंट बाद action आता पैसी में भी इस लोर की डायरेक्ट बाद बी थर्फर मुठा के रख दो इस लोर भी और मॉब की थर्फर मॉब मॉब्ड एवरी डे बोली थोड़ा अब थोड़ा अप्वर्ड लग रहा होगा आपको ना कैसा पूल में नहीं पढ़ा है मैं लॉजिक से समझा रहा हूं समझें इस लॉट भी मॉब्ड एवरी डे बिल्कुल अक्वर्ड है क्योंकि प्रेजन सिंपल टेंस में सिंग्लर का लफड़ा रहता है तो यह आप चाहो तो इस बी को हटा के सिंग्लर की वज़े से क्या रख रहे है इस एम और आया समझें सबको ठीक है इस फर्स पर रोज-पोचा लगाए जाता है तो भी अब क्या करूंग दिस लॉट की जगे इसका नया रूप क्या हो जाएगा इस आजाएगा ठीक है ना तो इस फ्लॉर बी की जगे इसमार में से सिर्फ में सिंग्लर है तो इस उठा रहा हूं गोलो इस फ्लॉर इस मॉब्ड एवरी डे फिर से बुलिये इस फर्स पर रोज-पोचा लगाया जाता है क्लियर है कैसे आया यह इस थर्ड फॉर्म है वही बी थर्फॉर्म है क्योंकि बी की फर्स फॉम इसमार होता है एक लोजिक समगे पढ़ रहे हैं और डारेट पैसी बनाना कोई अक्टिव से पैसी ट्रांसलेट नहीं कर रहे हैं जिनको एक्जाम की प्रफ्रेशन करना ही उनको वह पर लेकिन यह पैसी पढ़ने के बाद आपको वह पैसी बड़े आसान लगें अभी हो सकता हूँ आपको ड इस बिल्डिंग को हर साल पेंट करता हूँ एक्टिव पैसी नाम ले रहे हैं मैं पैंट करता हूँ मेरा पैंटर इस बिल्डिंग को हर साल पैंट करता है इस बिल्डिंग को हर साल पैंट किया जाता है यह पैसीव है तो आप लिख लिजे बोल लिजे पहले तो इस ट्रड़ा पर उठाकर तो बी और पेंट की थर्ड फॉम पंठेड आगे एवरी इयर ठीक है लेकिन अब पता है तब बी की जगे क्या जागा भी फिर्स फर्म इसमार तो इस बील्डिंग इस प्रीडिंग इस पैंट इए ये इसमार के साथ थर्ड फॉम सबसे ज़्या काम मे आता, spoken से भी रहे, जिनकी books English में है, कई बार हमारे पास बच्चे आते हैं, 12th के just बात, जो Hindi medium से होते हैं, उनको लिखने में बड़ी दिक्कत होती है, जैसे ही वो engineering में जाते हैं, या professional courses में जाते हैं, एकदम से books English में आ जाती हैं, वो बच्चे हमारे पास आते हैं, कि सार में से manufacture होता आपको बताना हैं, तो आपको लिखना पड़ेगा, design is prepared, subject is a third form, then after, components are manufactured, then all components are mounted on PCB, then that circuit is tested in laboratory, all the errors are removed, तो easy MR के साथ third form, easy MR के साथ third form, सबसे easy passive हैं, और सबसे ज़्यादा काम में आने वाला है, return में, तो जो आप में से अभी English medium में है, school से Hindi medium में रहे और अभी English medium है college में, तो उनके लिए ये ज़्यादा ध्यान देओ, जो इस program को देख रहे हैं, वो भी इस topic का ज़्यादा प्रय पड़ाया था, active気able, नाम ले रखा है मैने नया topic पड़ाया था active profit, लेखाया थाthl, active नाम ले रखा, हम ऐसे भी बोल सकते हैं कहा एhoneज रहे खाय सब्सक्डाय के फश्य क्लनय आप पड़ाया ऱल्या गया कलनय टोपिक पढ़ाया की क्या है Digital Which Ajad इना चेंटो बोलते है थे ठीक है अब अकवर्ड लग रहा होगा कल नया टॉपिक बढ़ाएगा हम सब जानते पास के लिए सेकिंड फॉर्म इस पर नजर नहीं डाले तो यह कंडिशन करो यह तो थर्ड फॉर्म फिक्स है कोई सब भी टेंस में टेंस यह नहीं बदल रहे हैं टेंस कौन बदल रहा है नया टॉपिक पढ़ायागा था वॉले तो नुब टॉपिक वूस टॉट यस्टुड़ें यह एक्स कुरोसिव लिए डिफेरेंट तरीका है ना आपको अमोमन बुक्स में नहीं मिलेगा यह एक्स्टुजिव लिए दिफेरेंट तरीका है तो आप इसको सी रूप में पूछना कल क्या पढ़ा गया तो new topic लिग वार्ट लगा कि बोलो what was taught yesterday what was taught yesterday was taught a second a second new topic what level what was taught yesterday what was taught yes today what was taught yesterday in meeting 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 what was decided in meeting nothing was decided , nothing was decided यह present continuous past continuous present perfect यह present simple यह यह past simple स्कूल जैसे नहीं पढ़ रहे हैं लेकिन स्पूकन में जैसे काम में आतम डिरेक्ट बना रहे हैं अब आज की यह दोनों नए टॉपिक है इसके लिए उपर दे रखें सारे बाकी यह ब्लैंक स्पेस में खुदको और आपको कुदको सेंटेंस बना के प्राक्टिस भी करना और लिखकर भी लाना नेक्स क्लास में और आप सबी लोग जो इस प्रोग्राम को घर पे देख रहे हैं बहुत फास्टेस क्योंकि यह टाइटेनम में हम करीब-करीब डेर गंटे में इन टॉपिक को फिनिश करते हैं आपको हम 15 मिनिक्स में बहुत कम समय में कंक्लूजन के साथ प्रैक्टिस के साथ आपको यह टॉपिक हम पढ़ा रहे हैं पैसिव कई सारे लोगों के लिए बहुत डिफिकल्ट टॉपिक होता है हमने डारेट पैसिव पढ़ाया ना कि एक्टिव से पैसिव कई बाड़ लोगों को इतना एजीली एक्सप भी नहीं कर पाते हैं जिनों स्कूल से वह एक्टीव से पैसिव टरास्लेट किया हूँ अ इक्टीव से पैसिव टरास्लीट करना का प्रोसे लेग होता है यह बाट पैशिव ऑप इसका पैटन है ताकि आप ज्यादा बोल सब्सके इसको यूउस कर सके ऐकihat अव कह स्लाइट डिसपल मेजमार 3rd form, वर्सवर्थ 3rd form So this is the slide, इसे आप और sentence बनाए, कुछ आप अपनी तरफ से वाकि बनाए और प्रोसेस लिखने की कोशिश करें ता कि आप जादा जादा पैसिव, 2nd part पर फ्रेले, अब एक पैसिव का 3rd part और है, उसे में नेक्स क्लास में खतम कर देंगे आज के लिए काफी बलो, it's enough for today, अच्छा लगा आप से मिलके, आप खुशी ही, बलो, it was nice meeting with you, आप सभी लोग के भी feedback लगातार आ रहे हैं और बड़ी प्रसंता होती ही जब भी आपके feedback आते हैं, so keep commenting, इसको share भी करते रहे हैं, कुछ लोग share भी कर रहे हैं, उसमें भी बड़ी खुशी है, it's enough, see you in the next class, till then, keep watching English की पाट शाला, thank you so much